हेलो दोस्त, alp technician CBT 2 trade examination जिसका video नंबर 22 है और ये 21 नंबर तक का आपका डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। और ये पार्ट यहाँ बात कर रहे हैं electronics mechanics and radio TV mechanics के बारे में, तो ये दोनों के लिए कॉम्बिनेशन है। और यहाँ पे बात करेंगे wave propagation. तो वेव होता है सिग्नल को जो ट्रांसमिशन करने का होता है, और इसमें स्पेशली ध्यान देंगे आयन मंडल का, जिससे रेडियो की फ्रीक्वेंसी रिटर्न आती है। और wave propagation केवल रेडियो टर्म में, रेडियो फ्रीक्वेंसी के टर्म में बात करेंगे। बाकी आपका रडार और सैटेलाइट का अलग अलग होता है कम्युनिकेशन, तो यहाँ हम वेव का करेंगे। और इसमें ionosphere का layer D, E, F1 और F2, ये चारों लेयर की बात करेंगे, इसकी विशेषता क्या होती है, इसी के बारे में ये video है। तो चलिए बने रहिए इस video में।
रेल एवं मेट्रो रेल से संबंधित किसी भी video को सबसे पहले देखने के लिए Railway Life ALP channel को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में शेयर करना मत भूलिए।
तो हम wave propagation की बात करेंगे तो यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, जिसे देख सकते हैं ई से इलेक्ट्रो, एम से मैग्नेटिक वेव। तो इससे पहले video हम नंबर 21 में हमने बात किया था अंटीना से। अंटीना से क्या ट्रांसमिट होता है सिग्नल, और सिग्नल किसके द्वारा किस रूप में होता है, तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रूप में। और यहाँ अंटीना में हमने ये भी बात किया था कि अंटीना एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है, वो दो ही लैंग्वेज जानता है, एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल को पढ़ता है और दूसरा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल को पकड़ता है। दो ही टाइप को उसे पता होता है कि दो ही टाइप के सिग्नल हमारे फंक्शन के लिए है, इसी टाइप में वो काम करता है। लेकिन यहाँ पे हम वेव प्रोग्रेशन में बात करेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का। तो कोई भी एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल है, इसमें दो क्वांटिटी होती है। यहाँ पे इसके टर्म में एक आपका है H और दूसरा है आपका E। E H को ही इलेक्ट्रोमैग्नेटिक के टर्म में यहाँ पे डिस्प्यूट करना होता है, और कई जगह इसको मैग्नेटिक के टर्म में M में लिखा जाता है। तो ई और वेव का प्रोग्रेशन होता है, ये डिग्री में आगे पढ़ना है, लेकिन हमें वेव के बारे में केवल कंसेप्ट रखना है कि ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होता है। उसके बाद इसमें हम कितने तरीके से इसको हम प्रोग्रेशन कर सकते हैं रेडियो वेव का, उसके बारे में आपको बताना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले है ground wave, sky wave, troposphere wave, transosphere wave और स्पेस वेव। तो सबसे पहले ग्राउंड वेव की बात होगी। तो ग्राउंड वेव को हम सरफेस वेव भी जानते हैं, इसको सरफेस वेव के नाम से दूसरी तरीके में जानते हैं। और ये ब्रॉडकास्ट किसके लिए किया जाता है, तो लो फ्रीक्वेंसी और मीडियम फ्रीक्वेंसी इसके द्वारा होता है, दो ही टाइप के होता है। लेकिन ग्राउंड वेव किससे कहते हैं प्रोग्रेशन, ये आपको जानना जरूरी है। तो जिसमें अंटीना ट्रांसमिटिंग एंटीना और रिसीविंग एंटीना ग्राउंड के पास या ग्राउंड पे भी किसी बिल्डिंग स्ट्रक्चर पे रहता है, उस टाइप के एंटीना को प्रोपगेशन का जो होता है वो ग्राउंड वेव प्रोग्रेशन होता है। लेकिन इसके में सबसे बड़ी विशेषता क्या था, इसकी पोलराइजेशन हमेशा वर्टिकल होती है। तो याद रखिएगा वर्टिकल पोलराइजेशन होता है इस टाइप के। और ये लोअर फ्रीक्वेंसी आपने देख ही लिया, और ये डे टाइम में पॉसिबल है, नाइट टाइम में ग्राउंड वेव में थोड़ी प्रॉब्लम आ जाती है, जिसका आपका फिर से उसको हम ionosphere से फिर रिटर्न होके आता है, तो उसके बाद में हम बात करेंगे जब ionosphere. तो दो टाइप के ग्राउंड एंटीना में ग्राउंड वेव प्रोग्रेशन में मिल गया मुझे दो टाइप के प्रश्न, एक वर्टिकल पोलराइजेशन और दूसरा एंटीना होता है रिसीविंग और ट्रांसमिटिंग एंटीना, दोनों पृथ्वी के पास होते हैं। तो दो कंडीशन यहाँ मिल गया। और तीसरा कंडीशन था कि ये केवल लो फ्रीक्वेंसी और मीडियम फ्रीक्वेंसी का ट्रांसमिशन का काम करता है रेडियो वेव के लिए। उसके बाद दूसरा यहाँ पे था आपका sky wave progression. Sky wave propagation में हम बात करेंगे तो ये 80 किलोमीटर के आसपास होता है पृथ्वी से ऊपर। और इस टाइप प्रोग्रेशन में क्या होता है, सिग्नल पहले ionosphere तक जाता है, फिर से रिटर्न आता है, फिर जाता है और फिर जाता है, यानी ट्रांसमिटिंग स्टेशन से रिसीविंग एंटीना तक पहुंचने में बैंड होते हुए सिग्नल पहुंचता है। इस टाइप की कम्युनिकेशन को बोलते हैं स्काई वेव कम्युनिकेशन। और ये actually long distance radio communication के लिए यूज किया जाता है, जिसकी फ्रीक्वेंसी हाई और मीडियम फ्रीक्वेंसी होती है। तो ये तीन टॉपिक है, आप ionosphere याद रखिएगा किसके द्वारा होता है, आयन मंडल के द्वारा होता है। स्काई वेव 80 किलोमीटर या उससे ऊपर के रेंज में होता है, बैंड होके सिग्नल ट्रांसमिशन से रिसीवर तक पहुंचता है और ये लॉन्ग रेडियो वेव कम्युनिकेशन में यूज होता है। उसके बाद हमारे पास तीसरा हमारा टॉपिक था ट्रोपोस्फियर वेव। तो इसमें हम सबसे पहले आप जब भी ऐसा टॉपिक आए तो इस टाइप के अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी आप पहले नोट कर लेना, अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी टाइप के होता है। और ट्रोपोस्फेरिक वाले में क्या होता है, लाइन ऑफ साइट कम्युनिकेशन के टाइप पे यूज किया जाता है। और इसकी प्रोग्रेशन कवर डिस्टेंस नियरली 1000 किलोमीटर तक का अप्रोक्सीमेट रेंज में यूज होता है। और इसमें एंटीना जो लगे हुए होते हैं वो डायरेक्शनल एंटीना होते हैं, ध्यान दीजिएगा, डायरेक्शनल एंटीना होता है। और ट्रोपोस्फीयर जिसे हिंदी में बोलते हैं क्षोभ मंडल, जो पृथ्वी के सबसे नियरेस्ट है और इसका सबसे ज़्यादा इसमें पृथ्वी की घटनाएं होती है, हवा, वायुमंडल change, energy change, radio change, तो इस मंडल की एक खासियत है। और इसी में ये अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी को लाइन ऑफ साइट के रूप में कम्युनिकेट किया जाता है। यानी तो यहाँ देख सकते हैं सबसे पहले ट्रोपोस्फीयर आएगा, उसके बाद ग्राउंड वेव आएगा। ग्राउंड वेव की हाइट करीब करीब कुछ ट्रोपोस्फीयर से ऊपर होती है और स्काई वेव ऊपर आएगा। उसके बाद वेरी हाई और अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी और सैटेलाइट वेव फ्रीक्वेंसी के लिए क्या यूज किया जाता है, ट्रांसोस्फीयर वेव कम्युनिकेशन किया जाता है। तो इसमें सिग्नल किस पे द्वारा ट्रांसमिट होता है, अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी और उससे ज़्यादा भी जो फ्रीक्वेंसी है यानी माइक्रोवेव फ्रीक्वेंसी के रेंज में आता है तो ट्रांसोस्फीयर में होता है। और आयन मंडल की जब बात करेंगे तो देखेंगे कि आयन मंडल से कैसे ट्रोपोस्फीयर में सिग्नल क्रॉस कर जाता है, रिफ्लेक्ट क्यों नहीं होता है, उसके कारण बात करेंगे। और इस रेंज में इसकी मिनिमम रेंज की फ्रीक्वेंसी का रेंज 100 मेगाहर्ट्ज होता है, इससे नीचे की फ्रीक्वेंसी इसमें ट्रांसमिट नहीं हो सकता चौथे टाइप में। और पांचवें टाइप का हमारा जो प्रोपगेशन था स्पेस वेव, तो स्पेस वेव बहुत महत्वपूर्ण रखता है यहाँ पे कम्युनिकेशन में। तो यहाँ पांचवें टाइप को आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसमें धरती के कई साइडों से घूमते हुए भी space result energy travel for transmitting the receiving antenna troposphere और एटमॉस्फेयर 15 किलोमीटर एडजेसेंट साइड। तो इसमें क्या होता है कि ट्रांसमीटर और रिसीवर दोनों का रिफ्लेक्शन अर्थ के द्वारा होता है और रिफ्लेक्ट होते होते हुए सिग्नल अर्थ से रिफ्लेक्ट होके आपका वहाँ रिसीविंग एंटीना तक पहुँचता है। और इसमें फ्रीक्वेंसी बहुत कम यूज होती है, 30 मेगाहर्ट्ज तक यूज किया जा सकता है। और इसमें जो भी फ्रीक्वेंसी का होता है इसमें भी मॉड्यूलेशन की प्रोसेस किया जाता है, जिससे एंटीना को बचाया जाए, एंटीना का एक्चुअल हाइट कम किया जाए, हाइट पे भी असर पड़ता है। और इस टाइप के कम्युनिकेशन में भी LOC line of sight communication use होता है। तो ध्यान से आप देख लीजिएगा इस वाले टॉपिक में हमें क्या मिला इस टॉपिक के पढ़ने से, कि अगर हमें बहुत हाई फ्रीक्वेंसी करना है, अगर पूछ दिया जाए कि सैटेलाइट कम्युनिकेशन किस में होता है, रडार कम्युनिकेशन किस में होता है, तो ध्यान रखिएगा 4 नंबर ionosphere, यानी सबसे ऊपरी सतह से इसका कम्युनिकेशन होता है। उसके बाद अगर पूछ दिया जाए कि कुछ रेडियो फ्रिक्वेंसी का जो रेंज है वो किससे होता है, तो स्काई वेव से होता है रेडियो फ्रिक्वेंसी, और जिसको आयन मंडल के भाग से ज़्यादा कहा जाता है। ग्राउंड वेव में क्या होता है, एंटीना धरती के नज़दीक होता है, जिसमें ट्रांसमिशन और रिसीविंग दोनों एक साथ होता है। और स्पेस वेव में क्या होता है, रिफ्लेक्टर का काम कौन करता है, ग्राउंड कम करता है, और इसमें लाइन ऑफ साइट कम्युनिकेशन होता है और ट्रांसफेरिक कम्युनिकेशन भी क्षोभ मंडल के द्वारा होता है, तो ये ध्यान रखना है। और स्काई वेव की अप्रोक्सीमेट अगर कभी पूछ दिया जाए तो 80 kilometre above of the ground होता है, और उससे ज़्यादा भी होता है जब ionosphere में आएंगे। उसके बाद अब दो तीन टॉपिक है इसमें। क्रिटिकल फ्रीक्वेंसी, तो ionosphere की हमने बात किया था आयन मंडल में, तो आयन मंडल में कोई भी सिग्नल रिफ्लेक्ट तभी तक, मान लीजिए पृथ्वी से आपने कोई सिग्नल भेजा, ionosphere का ये लेयर है और यहाँ से सिग्नल रिटर्न आने के लिए एक कंडीशन है, अगर इससे ज़्यादा सिग्नल की फ्रीक्वेंसी हो जाएगी तो आगे के लिए ये ट्रांस ionosphere में निकल जाएगा। तो इस मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी को बोलते हैं क्रिटिकल फ्रीक्वेंसी, और ये होता है करीब करीब 100 मेगाहर्ट्ज़ की जो बात कर रहे थे, ये ionosphere की क्रिटिकल फ्रीक्वेंसी होती है। इससे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होगी तो धरती की तरफ नहीं लौट के ये डायरेक्ट ट्रांस ionosphere की तरफ निकल जाएगा। तो ये है आपका क्रिटिकल फ्रीक्वेंसी। उसके बाद है मैक्सिमम यूजेबल फ्रीक्वेंसी, जिसको हम दूसरे टर्म में जानते हैं MUF। ये भी पूछ दिया जाता है, इसका फुल फॉर्म आपको कभी पूछ दिया जाएगा तो फुल फॉर्म भी आपको पता होना चाहिए। तो इसमें क्या होता है, maximum usable frequency, limiting frequency can be reflected back to earth by some specific angle of incident. कहते हैं कि जितना हम सिग्नल पृथ्वी से ट्रांसमिट कर रहे हैं और जितना हमको रिटर्न आ रहा है, और ये मैक्सिमम एक कंडीशन फ्रीक्वेंसी की है जिसकी लिमिटिंग फ्रीक्वेंसी है जो रिफ्लेक्ट होके आ जाएगा। यानी कह सकते हैं क्रिटिकल फ्रीक्वेंसी और मैक्सिमम यूजेबल फ्रीक्वेंसी दोनों एक दूसरे से रिलेटेड है, लेकिन क्रिटिकल फ्रीक्वेंसी उस लेयर की कंडीशन पे है और यूजेबल फ्रीक्वेंसी आपके रिसीविंग एंटीना पे जो सिग्नल यूज कर सकते हैं उसके टर्म में है। उसके बाद फैडिंग है जो नेविगेशन के लिए यूज किया जाता है, तो ये रैंडम सिग्नल को रिसीविंग रैंडम ट्रांजिशन को करते हैं। तो फैडिंग आपका यूज अगर आ जाए तो नेविगेशन में कहते हैं, नेविगेशन में होता है सिग्नल के फैडिंग। उसके बाद अगला टॉपिक हमारे पास था पोलराइजेशन, क्योंकि हमारा वेव प्रोग्रेट होगा तो कितने टाइप से होगा, तो पहले आपका हॉरिजॉन्टल है, दूसरा वर्टिकल है और तीसरा सर्कुलर है। तीन टाइप के पोलराइजेशन का यूज किया जाता है। तो सबसे पहले इलेक्ट्रिकल वेक्टर की बात करेंगे हॉरिजॉन्टल में, तो इलेक्ट्रिकल वेक्टर ग्राउंड के पैरेलल होता है, जो हमने पहले भी बात कर लिया है, ई ग्राउंड के पैरेलल होता है। और पोलराइजेशन में अगर ई और एच दोनों का डायरेक्शन बिल्कुल परपेंडिकुलर होती है, यानी इलेक्ट्रिकल डायरेक्शन इस डायरेक्शन में है तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन ऊपर की तरफ रहेगी, तो ये ग्राउंड के पैरेलल होता है, ध्यान दीजिएगा हॉरिजॉन्टल प्रोपेगेशन में। और मैक्सिमम कम्युनिकेशन आज के डेट में रेडियो भी या वगैरह हो तो वो होता है हॉरिजॉन्टल प्रोपेगेशन के द्वारा। वर्टिकल में होता है कुछ ग्राउंड वेव के लिए लो फ्रीक्वेंसी में कहते हैं, ये होता है यूज। और इसमें आपका इलेक्ट्रिकल फील्ड धरती के परपेंडिकुलर यानी वर्टिकल होता है और मैग्नेटिक फील्ड इस डायरेक्शन में होता है पैरेलल में, तो ये कंडीशन रिवर्स हो जाता है। और सर्कुलर में ना आपका डायरेक्शन थोड़ी सी एंगल पे रहती है, ना हॉरिजॉन्टल ना वर्टिकल, कोई भी एक डायरेक्शन नहीं रहता, इलेक्ट्रिकल वो दोनों एंगल पे रहता है, इसलिए इस टाइप के प्रोग्रेशन को सर्कुलर प्रोग्रेशन बोलते हैं। और यहाँ हम बात करेंगे कि किसके लिए यूज किया जाता है, तो हॉरिजॉन्टल प्रोग्रेशन जनरली टीवी के लिए, रेडियो फ्रीक्वेंसी में बात करेंगे तो टीवी ट्रांसमिशन के लिए यूज किया जाता है। वर्टिकल प्रोग्रेशन किसके लिए किया जाता है, ग्राउंड wave propagation, जो हमने पहले बात कर लिया था कि जो एंटीना किसके नज़दीक रहते हैं, पृथ्वी के आसपास रहते हैं, उसमें वर्टिकल प्रोग्रेशन होता है। और इसकी लिमिटेड फ्रीक्वेंसी, लो फ्रीक्वेंसी और मीडियम फ्रीक्वेंसी पे सीमित होता है। और एक टॉपिक और ध्यान दीजिएगा, हमारा मैन मेड नॉइज है वो वर्टिकल पोलराइज होता है, तो इसलिए वर्टिकल पोलराइजेशन में इसका इफेक्ट बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन इसको कम करने के लिए एंटीना की हाइट बढ़ा दी जाती है, ध्यान दीजिएगा। तो वर्टिकल पोलराइजेशन का यही पोजीशन था। उसके बाद सर्कुलर का बात हमने कर ही लिया कि नाइदर not parallel होता है, not perpendicular होता है, ये एंगल पे होता है जिससे सर्कुलर वेव होता है। तो ये कंसेप्ट इसको थोड़ा सा ध्यान रखें। उसके बाद हमारा आ गया ionosphere. तो इसमें कितने लेयर की हमने बात किया था, डी लेयर की, ई लेयर की, F1 की और F2 की। लेकिन सबसे पहले बात यहाँ करेंगे हाइट की। तो हाइट के लिए आप याद रखिएगा 70, 100, उसके बाद हमारे पास 180 और 250।
किसमें? किलोमीटर में। तो ये हाइट है किससे? पृथ्वी से। तो ये तीनों चारों लेयर की बात है। और एक आयनोस्फीयर की आयन मंडल की बात करेंगे तो ये हाइट है और इसकी अगर मोटाई किया जाए तो 10 किलोमीटर इसकी मोटाई होती है, 25 किलोमीटर इसकी होती है। और इसमें कहे तो ये दोनों रात में कंबाइंड हो जाता है जिसे एफ लेयर बोला जाता है। तो इसकी हाइट 400 तक एक्सटेंड हो जाती है, 400 किलोमीटर तक। तो ये ध्यान रखिएगा, ये टॉपिक है। और इसमें थोड़ी सी और एक और बात करेंगे हम, थोड़े आगे चल के बता देते हैं आपका आयनोस्फीयर को हम देख लेते हैं थोड़ी सी। ये हमारा अर्थ है, अर्थ के नीचे आपका क्षोभ मंडल होता है जिसको हम पढ़ चुके हैं पहले ही। उसके बाद समताप मंडल होता है और यहाँ से यहाँ तक का रेंज है, इस रेंज को बोलते हैं आयनोस्फीयर। तो आयनोस्फीयर में क्या क्या होता है? पहले लेयर होता है डी, उसके बाद होता है ई, उसके बाद F1 और F2। ये ध्यान रखिएगा, बिल्कुल ये प्रश्न आता है। तो यहाँ हम बात करने वाले हैं, पहले डी की बात करेंगे। तो डी से कौन कौन प्रोग्रेशन होता है? वेरी लो फ्रीक्वेंसी और लो फ्रीक्वेंसी डी लेयर से होता है। और ये केवल दिन में एग्जिट करता है, नाइट में ये डिस्पेयर हो जाता है, यानी ख़त्म हो जाता है। नाइट में ये दिखता नहीं है आपको आयनोस्फीयर में। उसके बाद हम बात करेंगे ई लेयर की। ई लेयर की अगर बात करेंगे तो ई लेयर भी नाइट में डिस्पेयर हो जाता है और इसके द्वारा हाई फ्रीक्वेंसी और लो फ्रीक्वेंसी दोनों का ट्रांसमिशन होता है या रिटर्न। तो यहाँ बेसिक ये ध्यान रखिएगा, नाइट में एक ही लेयर होता है, वो होता है एफ। डी लेयर गायब हो जाता है आपका, ई लेयर गायब हो जाता है और F1 combined हो जाता है F2 से, जिसे बोला जाता है एफ लेयर। तो DEF के बारे में अगर पूछा जाए कि आयनोस्फीयर में क्या होता है, तो ये केवल दिन में एग्जिस्ट करता है, रात में एग्जिस्ट नहीं करता है। इसकी हाइट के बारे में प्रश्न आ जाता है और किस टाइप के फ्रीक्वेंसी का रिफ्लेक्शन करता है, इस टाइप का आ जाता है। और F1 layer में एब्जॉर्ब होता है हाई फ्रीक्वेंसी और उसके बाद F1 और F2 का जो कॉम्बिनेशन होता है उसकी हाइट 400 किलोमीटर मैक्सिमम है आपका आयनोस्फीयर का। तो ये टॉपिक आयनोस्फीयर का था, लेकिन इसमें दो तीन टॉपिक हमारे पास रह गए थे, तो हाइट के बारे में हो गए। लेकिन उसके बाद हमारे पास रिफ्लेक्शन, तो रिफ्लेक्शन जिसको परिवर्तन बोलते हैं, अगर ये आयनोस्फीयर है, कोई सिग्नल को हम यहाँ तक ट्रांसमिट करते हैं और वो नीचे की तरफ पृथ्वी की तरफ तब तक बैंड करेगा, कब तक? जब तक एक क्रिटिकल फ्रीक्वेंसी को क्रॉस नहीं कर जाए, जो हमने पहले ही बात कर लिया है। इस टाइप के रिफ्लेक्शन को कहते हैं क्रिटिकल फ्रीक्वेंसी से नीचे का रिफ्लेक्ट करना सिग्नल को करता है। और ये किसके किस पे डिपेंड करता है ये पूछ दिया जाता है प्रश्न, तो याद रखिएगा किसके किसके पे डिपेंड करेगा। पहला क्रिटिकल फ्रीक्वेंसी, याद रखना है। दूसरा, उस लेयर की क्रिटिकल फ्रीक्वेंसी क्या है, उस पे सिग्नल की फ्रीक्वेंसी क्या है, जो हम सिग्नल कर रहे हैं उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, दूसरा है। तीसरा क्या आएगा इसमें, एक एक नोट करते जाइए। तीसरा है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। और चौथा क्या है, angle of projection, angle of projection. तो जैसे हमने ये सिग्नल दिखाया कि इस डायरेक्शन में जा रहा है तो ज़्यादा एंगल रहेगा तो आगे की तरफ नहीं निकल सकता है या कम रहेगा। तो ये टॉपिक आप याद रखिएगा। और रिफ्लेक्टिव इंडेक्स को क्या बोला जाता है, म्यू। इस पे म्यू पे भी कुछ प्रश्न आएंगे जिसको बारे में बात करेंगे। लेयर बाई, तो लेयर बाई अगर इसे बात कर लेते तो म्यू डी सबसे कम होता है, जिसके कारण से क्या होता है, हाई वेव फ्रीक्वेंसी, ये हाई फ्रीक्वेंसी को क्या कर लेता है, ऑब्जर्व कर लेता है। तो डी लेयर से ऊपर अगर जाएंगे तो म्यू ई होता है, उससे ऊपर होता है म्यू F1 और फाइनली जो होता है म्यू F2। तो ध्यान दीजिएगा F2 से मैक्सिमम हाई फ्रीक्वेंसी रिफ्लेक्ट हो सकता है और डी से सबसे कम फ्रीक्वेंसी रिफ्लेक्ट हो सकता है। तो ये भी आपको एक प्रश्न मिल गया, इसको भी आप याद रखें। तो मोटा मोटी आपको ये क्लियर हो जाएगा। अगर कोई प्रश्न पूछा लो फ्रीक्वेंसी किसके द्वारा रिफ्लेक्ट होता है, तो डी द्वारा, मीडियम फ्रीक्वेंसी ई द्वारा, हाई फ्रीक्वेंसी F1 द्वारा, और हाई फ्रीक्वेंसी के अपर बैंड में अगर कहें तो F2 द्वारा। तो रात में कम्युनिकेशन अगर कोई पूछ दिया जाए सिंपल में कि in night communication increase because, किस कारण से कम्युनिकेशन रात में अच्छा होता है, तो ध्यान दीजिएगा क्योंकि डी, ई और F1 रात में क्या हो जाते हैं, डिस्पेयर होते हैं, नहीं रहते हैं, जिसके कारण से जो सिग्नल होता है वो डायरेक्ट F1 से रिफ्लेक्ट करता है। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और ऑब्जर्वेशन कम होने के कारण आपकी सिग्नल की क्वालिटी अच्छी हो जाती है, तो ये ध्यान देना है। उसके बाद है रिफ्रैक्शन। रिफ्रैक्शन सिंपल सी टॉपिक है, वो डेंसर, इसमें हम सरल या विरल कह सकते हैं। यहाँ पे हम विरल कहें, विरल मीडियम से सघन मीडियम की ओर जाता है जब सिग्नल, तो क्या होता है, वो अपने नॉर्मल की ओर सिग्नल मुड़ जाता है। तो मुड़ने की क्रिया है, रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है, मुड़ रहा है, मुड़ने की क्रिया को रिफ्लेक्शन कहते हैं। और रिफ्लेक्शन अलग है और रिफ्रैक्शन अलग है। अपवर्तन, अपवर्तन मतलब टेढ़ा होना कहते हैं और परिवर्तन मतलब बदलना हो जाता है, एक पूरी तरह से चेंज हो जाना। तो ये कंडीशन है। तो ये दोनों टॉपिक से हो सकता है प्रश्न आ जाए। उसके बाद हमारे पास थोड़ी सी टॉपिक था वर्चुअल हाइट। तो वर्चुअल हाइट को क्या बोलते हैं, आभासी, आभासी ऊंचाई, ये किसी भी लेयर का आभासी ऊंचाई है जहाँ तक सिग्नल यहाँ तक पहुँच सकता है उसके बारे में आभासी हाइट, इसको वर्चुअल हाइट बोलते हैं। और ये reached to net ionosphere, ionosphere तक पहुंच जाता है। उसके बाद है आपका डक्ट प्रोपेगेशन आता है। तो क्या है कि हमारा पृथ्वी का जो ionosphere है, आपको पता ही है सारे video में टोटल ionosphere पे क्रिएट है। तो हम यहाँ से पृथ्वी से जो सिग्नल करते हैं ऊपर की तरफ जाता है, फिर बेंड होके पृथ्वी की तरफ आता है, दीप आता है, ऊपर जाता है। इस तरह का प्रोसेस चलते हुए सिग्नल को चलते रहता है। और ये किस कारण से होता है आपका डक्ट प्रोग्रेशन इसको बोलते हैं। और इसमें इस कारण से होता है रिफ्लेक्शन, जो हमने बात अभी किया था रिफ्लेक्शन ऑफ सिग्नल। तो रिफ्लेक्शन किस कारण से होता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के द्वारा होता है। और ये जो इस प्रोसेस की में होता है तो ये पृथ्वी और ionosphere के बीच में क्या बन जाती है, डक्ट। डक्ट मतलब एक ऐसा संरचना जिससे सिग्नल इससे ना बाहर जा पाए ना अंदर, इसी के द्वारा रिफ्लेक्ट होते रहे। तो इस टाइप के प्रोग्रेशन को बोलते हैं डक्ट प्रोग्रेशन। और ये होता है ionosphere और पृथ्वी के बीच में reflected back ground to acting a mirror reflected of signal. यानी हम एक बार सिग्नल ट्रांसमिट किए, इसे अगर कलर करके कर दें तो एक बार आपने सिग्नल जो ट्रांसमिट किया, सिग्नल एक गया आपका ionosphere, वहां से रिफ्लेक्ट आके फिर से पृथ्वी पे आया, पृथ्वी क्या किया, इसका मिरर इफेक्ट के रूप में फिर से रिफ्लेक्ट करके आपको ionosphere तक भेजता है और फिर से पृथ्वी के द्वारा आता है। तो ऐसे ऐसे हजारों बार रिपीटेशन को बोलते हैं डक्ट प्रोपेगेशन। और सडनली आयनोस्फीयर डिस्पर्सन, ये कई बार प्रश्न, तो सडनली आयनोस्फेरिक डिस्पर्सन को बोलते हैं SID, और इसे दूसरे टर्म में बोलते हैं सन स्पोर्ट साइकिल। देखिए मैं भूल रहा था, सन स्पोर्ट साइकिल। और इसका टाइम पूछ दिया जाता है कब होता है, तो 11 ईयर प्लस माइनस 1 ईयर में ये होता है आपका सडनली डिस्टर्बेंस ionosphere, जिसको सोलर डिस्ट्रीब्यूशन भी कहा जाता है, जिसमें सिग्नल डिस्टर्बेंस हो जाता है। तो ये कितने साल में हो सकता है, अगर प्रश्न में आ जाए तो 10 साल भी हो सकता है, 12 साल भी हो सकता है, और 11 साल तो है ही है यहाँ पे, तो 10, 11, 12 साल के बीच में हो सकता है। ऑप्शन देख लेना आप, अगर ऐसा प्रश्न आता है तो कौन सा है। तो ये था टॉपिक हमारा इस बार का, जिससे हम wave propagation की बात किए थे, जिसमें हमने किस वेव का कैसे प्रोग्रेशन होता है।